क्यों आज यहां के राजा को दारा के दरपार आना पड़ा दारा मेरी और तुभारी कोई दुश्मनी नहीं है हो भी नहीं सकती, क्योंकि हम एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, हम बुरे बन कर आतंग पहलाते हैं, और तुम लोग सफेद कपड़े पहन कर आतंग पहलाते हो, भोले भाले लड़कों को आतंग बादी बनाते हो, मुझे शाका का सर चाहिए डारा, वरना वो तुम्हें म मुझे मेरी बेटी वापिश आई है, वो भी मिल जाएगी, लेकिन राजा साहब, हर चीज की एक कीमत होती है, कीमत बोलो, बड़ी धाक है आपकी इस इलाके में, आप यहां के राजा जो ठहरे, और फिर उपर से मनित, काम की बात करो, काम की बात, हमारे चार आदमी आपकी मिलिटरी ने पकड़ रखे हैं, थोड़ा वक्त दो, उनको भी छुड़वा देंगे, और फिर हमें बॉडर पार भी करवाना होगा, अकेले तो मैं बहुत आसानी से पार कर सकता हूँ, लेकिन मेरे साथ मेरी पूरी पल्टन होगी, और मैं नहीं चाहता कि तुमारे मिलिट तो तुम्हें यहीं पेश कर दिया जाएगा, लेकिन तुमारी बेटी, वो हमें बॉडर पार करवाने के बाद ही तुम्हें मिलेगी, ठीक है, देखो गुल देखो, ने तो रातंकवादी हाथ मिला रहे हैं, इस देश में सब मिले हुए हैं, इसलिए ना तो कभी यहां आत लंकवाद खतम हो सकता है, और ना ही कभी इस देश का भला हो सकता है, हाहाहा, शाका के मिलते ही, इतला कर देना,